नमस्ते एवरीवन, Monica Astrology में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे अप्रैल महीने के राशिफल की और वृषभ लग्न की। देखिए, इस महीने आपके लिए गुरु का राशि परिवर्तन हो रहा है, जो तेरह अप्रैल को गुरु मीन राशि में प्रवेश करेगा आपके ग्यारहवें स्थान में। राहु जो है आपके केंद्र स्थान में निकलकर आपके बारहवें स्थान में चला जाएगा। सूर्य पंद्रह तारीख तक आपके ग्यारहवें स्थान में है, उसके बाद वो आपके बारहवें स्थान में सूर्य, बुध और राहु की एक युति बनती है। तो ये प्रकार से इस पूरे ही महीने के अंदर ग्रह है। तो मुख्य रूप से अब बात करते हैं आपके लग्न की। लग्न का स्वामी होता है शुक्र, जो आपके दशम भाव के अंदर रहेगा और वो भी मंगल के साथ। मंगल सात अप्रैल से आपके दशम भाव में आएगा और एक तरह से कहूँगी कि आपके लग्न का स्वामी जो है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है। एक तरह से लग्न का स्वामी टेंथ हाउस में और मंगल उसके साथ जब सात तारीख से ज्वाइन करता है, यानी कि साथ में आता है, आपके लिए बहुत बेहतर स्थिति कहूँगी मैं। और अब राहु जब आपके केंद्र से निकलकर बारहवें स्थान में चला गया है तो अब आपके जीवन में क्लैरिटी होना शुरू होगी। बहुत मजबूत है, क्योंकि अब डिसीजंस के अंदर क्लैरिटी भी होगी, परफॉर्मेंस के अंदर एक अट्रैक्शन है, आपके अंदर एक काफ़ी पावरफुल समय मैं कहूँगी, क्योंकि मंगल का भी जब इसके साथ जुड़ाव होता है तो डिसीजन मेकिंग के अंदर आप बहुत ही एफिशिएंटली डिसीजन ले पाएंगे। कोई भी प्रकार के अंदर आप कोई भी जॉब में है तो आपका परफॉर्मेंस काफ़ी बेटर रहेगा। मैं तो ये कहूँगी कि इसमें काफ़ी बेस्ट परिस्थिति है ये, क्योंकि लग्नेश का दशम भाव में जाना और मंगल के साथ उसकी युति बनती है तो आपके परफॉर्मेंस को वो आ, एक तरह से बेहतरीन तरीके से एक प्रेजेंटेशन देती है और काफ़ी लाभ की स्थिति कहूँगी मैं। देखिए, द्वितीय भाव की बात करते हैं। द्वितीय भाव का अधिपति बुध आपके ट्वेल्थ हाउस में सूर्य के साथ पंद्रह तारीख के बाद, उसके पहले देखिए आठ तारीख से चौबीस तारीख तक का समय ऐसा है कि जहां पर खर्चों पर नियंत्रण रखना बहुत ज़रूरी है। आपके इन्वेस्टमेंट्स गलत नहीं होने चाहिए, क्योंकि आपकी जो सेविंग्स है उसको गलत डायरेक्शन मिल सकता है। क्यों? क्योंकि जब द्वितीय भाव का स्वामी बुध होकर राहु के साथ है तो वो भ्रमित हो जाता है। जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसमें आपको ये टाइम में बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि आठ से चौबीस के बीच में इन्वेस्टमेंट पर्पस से कुछ खर्चे ऐसे होंगे जो मेरे हिसाब से बहुत सोच समझ के करना चाहिए, आपकी सेविंग्स को ख़राब कर देता है। तो उसमें डिसीजन मेकिंग में ध्यान रखिएगा। और फैमिली मैटर्स के अंदर कोई भी आ, कोई भी बातचीत होती है, कोई भी इस प्रकार की स्थिति है तो उसमें बहुत शांति बनाए रखिएगा। स्पेशली प्रॉपर्टी मैटर्स में बहुत उतावलापन नहीं करना और स्पीच आपकी वाणी पर संयम रखना है बहुत ज़्यादा, क्योंकि अगर कोई प्रॉपर्टी मैटर भी है या कोई फैमिली मैटर है जो काफ़ी इश्यूज हो रहे हैं तो उसमें आपको रिएक्टिव नहीं होना, बहुत शांति बनाए रखिएगा क्योंकि वहाँ पर स्थिति खराब होती हुई दिखती है, इसलिए मैं कह रही हूँ। और सेविंग्स को थोड़ा सा सोच समझ के डायरेक्शन दीजिएगा क्योंकि यहाँ पर मुझे कुछ खर्चे ऐसे दिख रहे हैं जिसके कारण आपको स्ट्रेस हो सकता है। तृतीय भाव की बात करते हैं। देखिए गुरु की एक दृष्टि आपके तृतीय भाव पर पड़ती है तो कोई भी नयापन, कोई भी इनिशिएटिव, नयापन और इनिशिएटिव मतलब कि कुछ कार्य उसके अंदर नई टेक्नोलॉजीज प्लस आपके भाई बहनों के साथ जो रिलेशंस काफ़ी समय से जो एक कम्युनिकेशन गैप बन चुका है या जो उसमें बेहतरी होनी चाहिए तो अब उसमें सुधार है बहुत ज़्यादा। ये गुरु की दृष्टि के कारण कुछ चाइल्डहुड फ्रेंड्स जो होते हैं उनके साथ भी आपका जुड़ाव काफ़ी अच्छा हो पाएगा। आपके जो चीज़ों में, प्रेजेंटेशन में और प्लस जो आपके अंदर जो भय की स्थिति क्रिएट होती थी और स्पेशली जो डिसीज़न के अंदर पावर नहीं था तो अब उसके अंदर काफ़ी सुधार है। प्लस गुरु की ये दृष्टि के कारण मैं ये ज़रूर कहूँगी, अगर ट्रैवलिंग का कोई बिजनेस करते हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा है ये, और आपके कार्य में भी ट्रैवलिंग काफ़ी इन्वॉल्व रहेगी। ये टाइम पूरा ही महीना ऐसा है कि जहाँ पर आपके काम के वजह से आपको काफ़ी जगह पर मूव करना पड़ेगा, यानी कि आपका ये महीने में ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा है और उसमें आपको बेनिफिट्स है, बहुत फ़ायदा होगा आपका। तो मेरे हिसाब से ये महीने का ये चीज़ के रिलेटेड आपको फ़ायदा उठाना चाहिए। चतुर्थ भाव की बात करते हैं। देखिए सूर्य जो है एक तरह से शुरुआत में पंद्रह दिन के लिए गुरु के साथ आपके ग्यारहवें स्थान में रहेगा, उसके बाद वो बारहवें स्थान में चला जाएगा। देखिए प्रॉपर्टी मैटर में मंगल शुक्र की एक दृष्टि बहुत पॉजिटिव है, मगर प्रॉपर्टी के अंदर क्या है, थोड़ी स्थिति डिस्प्यूटेड दिखती है मुझे। कोई नई प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं ले सकते हैं, पर उसको लेकर भी आपको कंफ्यूजन रहेगा कि मुझे लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। मगर मेरे हिसाब से कोई ऐसी चिंता वाली बात नहीं है, अगर आगे बढ़ना चाहते हैं तो बढ़ सकते हैं। मुख्य रूप से क्या है, कंफ्यूजन के कारण आप कोई भी डिसीजन तक नहीं पहुंच पाएंगे। मगर अगर कोई डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी है ऑलरेडी, यानी कि कोई आपकी लैंड या कोई घर है जहाँ पर कुछ पार्टनरशिप में डिस्प्यूटेड है या कोई ऐसी हेरिटेडली आपको कुछ मिला हुआ है वहाँ पर डिस्प्यूट्स चल रहे हैं, तो वहाँ पंद्रह तारीख के बाद बहुत ही ज़्यादा रिएक्ट नहीं करना, बहुत शांति बनाए रखिएगा, क्योंकि वहाँ पर थोड़ा सा कोई लीगल मैटर के अंदर हो अगर आप, तो उसमें भी आपको बहुत रिएक्टिव नहीं होना, ये समय ज़्यादा रिएक्ट होने का नहीं है। बाकी अगर आप प्रॉपर्टी के अंदर कोई भी, आप कहते हैं ना कि रिनोवेशंस कराना चाहते हैं, शुक्र मंगल की युति की एक दृष्टि के कारण आपके घर के अंदर रिनोवेशंस हो सकते हैं और आपके अंदर वो होगा कि घर के लिए कुछ आप करना चाहेंगे, कुछ ब्यूटी के लिए करना चाहेंगे, स्पेशली घर की सजावट में आपका ध्यान होगा। मगर अगर कोई ऐसी कोई प्रॉपर्टी मैटर है तो उसको लेकर आपको देखिए डिसीजंस लिया जा सकता है, मगर कंफ्यूजन रहेगा उसके कारण। क्योंकि मैंने देखा है कि जब जब इस तरह का ग्रहण दोष होता है तो व्यक्ति डिसीजन में उतावलापन करता है, मगर कंफ्यूजन रहता है उसको। और मंगल की एक दृष्टि होने के कारण मैं कहूँगी पॉजिटिविटी है, अगर कोई डिसीजन लेना चाहते हैं ले सकते हैं। अगर आप प्रॉपर्टी का कार्य करते हैं तो उनके लिए बहुत अच्छी स्थिति है ये, क्योंकि ये कमीशन बेस के ऊपर जो कार्य करते हैं उन लोगों के लिए बहुत बेटर स्थिति है। मानसिक थोड़ी अशांति रहेगी क्योंकि पंचम भाव सॉरी फोर्थ हाउस का जो अधिपति सूर्य है और राहु के साथ रहेगा तो वहां पर मानसिक द्वंद्व चलता रहेगा। काम बहुत अच्छा है, काम के अंदर एक क्लैरिटी होती चली जा रही है, मगर फिर भी मन में एक द्वंद्व चलता रहेगा, तो मानसिक शांति आपको महसूस नहीं होगी और कभी-कभी अनिंद्रा की प्रॉब्लम भी हो सकती है, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस के अंदर जब सूर्य आएगा तो ऐसी स्थिति क्रिएट होती है। पंचम भाव की बात करते हैं, पंचम भाव का अधिपति खुद सूर्य बुध होकर राहु के साथ ट्वेल्थ हाउस में। देखिए मैं एक तरह से कहूँगी कि कोई भी प्रकार का, देखिए गुरु की एक दृष्टि ज़रूर है, मगर अभी कोई भी स्टॉक मार्केट के अंदर आप बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करते हैं, सोच समझ के कीजिए, आपको नुकसान हो सकता है। गुरु काफ़ी कवर अप कर लेता है, गुरु की दृष्टि से आपके लिए बेस्ट है। मगर अगर कोई बच्चों के साथ भी कोई ऐसे संबंध है जहाँ पर लड़ाई झगड़े की स्थिति होती है या पॉइंट ऑफ व्यूज नहीं मिलते, मगर गुरु बैलेंस कर देगा, क्योंकि गुरु की दृष्टि आपके लिए बहुत अच्छा काम कर रही है। मैं कहूँगी कि करियर के अंदर जब आप सिलेक्शन का काम होता है, स्टूडेंट्स के लिए मैं कहूँ कि थोड़ी भटकाव की स्थिति है, क्योंकि राहु के साथ जब जब ऐसी युति होती है तो करियर में भटकाव देती है, तो थोड़ा सा आपको फोकस्ड रहकर चलना चाहिए, स्पेशली पंद्रह तारीख के बाद। और स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी अच्छा है जो फाइनेंस से संबंधित हैं या जो भी मैनेजमेंट संबंधित एजुकेशन को ले रहे हैं, तो उनके लिए बहुत अच्छी स्थिति है। मगर ये ज़रूर कहूँगी कि करियर में भटकाव से बचिए। गुरु आपको लग्न मुख्य रूप से ये गुरु आपके जो पांचवें घर को देखता है वो काफ़ी कवर अप कर लेता है स्थितियों को, आपको प्रोटेक्शन प्रदान कर रहा है, मगर आपको भटकाव से बचना है। ऐसी स्थिति में मैंने देखा है कि करियर में भी भटकाव होते हैं, कुछ जो फोकस्ड होकर स्टडी पर ध्यान देना चाहिए उसमें वो भटका देता है, क्योंकि जब स्पेशली आठ से चौबीस के बीच में ऐसी स्थिति ज़्यादा हो सकती है।
अब बात करते हैं आपके छठे घर में। छठे घर में केतु है। एक तरह से कोई भी दुश्मन आप पर हावी नहीं हो पाएंगे। अब केतु हर तरह की स्थितियों से आपको छुड़वाएगा। एक तरह से देखा जाए तो <clears throat> सिक्स्थ हाउस का अधिपति खुद पांचवें घर के अंदर है, जो स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है, तो मुझे नहीं लगता कि कोई ज़्यादा चिंता वाली बात है। प्लस एक तरह से देखा जाए तो केतु जब छठे घर में होगा तो वो आपके काम में नयापन लेकर आएगा और धीरे धीरे आपके अंदर भी स्किल्स डेवलप होना शुरू होगी। आ, जो कन्फ्यूजन्स है क्लैरिटी की तरफ चले जाएंगे। अगर कोई लोन भी लेना चाहते हैं तो कंफर्ट जोन के अंदर रह कर लीजिएगा, तो कोई प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन नहीं है। और हेल्थ की बात की जाए, स्वास्थ्य की बात की जाए तो देखिए जब शुक्र मंगल की युति है तो मेरे हिसाब से कोई भी ब्लड प्रेशर संबंधित प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। प्लस ऐसे सिचुएशन में एंग्जाइटी प्रॉब्लम भी रहती है, क्योंकि बुध राहु की एक युति भी है तो इंटरनल नर्वस सिस्टम को वो ख़राब करती है। तो आपके खुद के क्रिएट किए हुए कुछ विचारों के कारण आप परेशान हो सकते हैं। तो I hope कि इसके अंदर आपको थोड़ा सा आपका एक्सरसाइज का एक रूटीन सेट करना चाहिए। बाकी ऐसे कोई स्ट्रेस लेने वाली कोई बात नहीं है। मेरे हिसाब से नर्वस सिस्टम के लिए आपको प्राणायाम ज़रूर करना चाहिए, आपके लिए बहुत अच्छा है। जब जब केतु स्थिति में होता है तो आपके लिए एंग्जाइटी इशू में से निकलना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अब सेवेंथ हाउस, सातवें घर की बात करते हैं। सातवें घर का अधिपति खुद काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है, बिजनेस पार्टनरशिप को बहुत अच्छे से मैनेज करता है, आपके काम को मजबूत बनाता है। और गुरु की दृष्टि अब आपके सातवें घर पे भी पड़ती है, गृहस्थ जीवन को काफ़ी कंट्रोलिंग पोजीशन में लेकर आती है। और अब मैं कहूँगी कि अगर लव मैरिज की स्थिति है, क्योंकि लग्नेश और सातवें घर का अधिपति एक साथ है, तो मैरिज को कन्वर्ट करने में ये काफ़ी मदद करती है। गुरु की दृष्टि के कारण आपकी मैरिज की स्थिति अगर कोई अटक रही है तो अब वो स्थिति को आपको काफ़ी कहते हैं कि पॉजिटिविटी मिल रही है। बिजनेस के अंदर भी आपकी एक, अगर आप अपनी पत्नी या पति के साथ आप पार्टनरशिप करते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा होता है और आपके बिजनेस को काफ़ी नेक्स्ट लेवल तक ले जाने में ये गुरु की दृष्टि और प्लस ये कॉम्बिनेशन, ये पूरा ही महीना बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से, जॉब पॉइंट ऑफ व्यू से, हर तरह से इनकम वाइज बहुत स्ट्रांग है। तो ऐसे कोई चिंता वाली बात नहीं है। एट्थ हाउस की बात करते हैं। अष्टम भाव का अधिपति खुद <clears throat> ग्यारहवें स्थान में है, तो ये एक ऐसी स्थिति कर होती है कि जहां पर फॉरेन लैंड से संबंधित कोई भी काम अटक रहा है तो स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छी पॉजिटिविटी है। रिसर्च के अंदर जहां आप अटक रहे थे, जो नहीं हो पा रहा था, अब उसमें काफ़ी क्लैरिटी आएगी और फोकस्ड होकर आप रिसर्च कर पाएंगे और उसमें काफ़ी बेनिफिट्स हैं। जो लाभ की प्राप्ति आप एक्सपेक्ट कर रहे थे वो अब आपको प्राप्त होगी।
नवम भाव की बात करते हैं तो नवम भाव में शनि पूरे ही महीने स्थित रहेगा, तो आध्यात्मिकता के अंदर बहुत अच्छा, और स्पेशली सात तारीख के बाद क्योंकि मंगल यहाँ से निकलेगा तो आध्यात्मिक चिंतन के अंदर बहुत अच्छा है। आप कुछ स्पिरिचुअल फाउंडेशंस के साथ भी जुड़ सकते हैं और एक बाय कहते हैं ना कि एक नेचुरली आपके इंटरनली आपको ट्रस्ट फैक्टर बैठेगा। और अगर कोई भी प्रकार की मास्टर्स की डिग्री प्राप्त करना चाहते हैं तो उसमें आप आगे बढ़ सकते हैं, उसमें आपको काफ़ी पॉजिटिविटी है। और उसके लिए विदेश जाना चाहते हैं तो ये स्थितियाँ फेवरेबल है। पर एक ज़रूर कहूँगी कि आपका इंटरेस्ट कुछ स्पिरिचुअल चीज़ों में बढ़ेगा, कुछ अच्छी चीज़ों में, और आपका काफ़ी योगदान भी रहेगा, उसमें आपका इंटरेस्ट रहेगा और उसको आप आगे भी बढ़ाएंगे, तो एक पॉजिटिविटी है इसके लिए। और भाग्य का सपोर्ट आपको पूर्ण रूप से प्राप्त है। दशम दशम भाव की बात करते हैं। देखिए दशम भाव में शुक्र मंगल की युति प्लस दशम भाव का अधिपति खुद भाग्य स्थान में, कार्यस्थल में आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, कलीग्स के साथ अगर कुछ भी प्रकार की वार्तालाप होती है, देखिए टीम वर्क होकर काम कीजिएगा, क्योंकि बहुत डिस्प्यूटेड स्थिति हो तो उसको अवॉइड कीजिए। कोई भी उतावलापन, अगर आपका काम अच्छे से हो रहा है तो इस इसका मतलब ये नहीं होता कि ज़्यादा रिएक्टिव होना, क्योंकि शुक्र मंगल की युति रिएक्टिव बहुत बना देती है इंसान को। तो कलीग्स के साथ टीम वर्क के साथ कीजिए काम, और एज ए टीम करेंगे तो बहुत पॉजिटिविटी, इस समय को पॉजिटिव लेकर आप चलिए तो बहुत संभावनाएं आपके लिए बनती है, मगर रिएक्टिव मत होइएगा। इसका पॉजिटिविटी को आपको ज़्यादा से ज़्यादा इसका लाभ लेना चाहिए और मुझे आपके एक सारे काम बनते हुए दिखते हैं। अब बात करते हैं इलेवेंथ हाउस की। ग्यारहवें स्थान का अधिपति खुद ग्यारहवें स्थान में, सूर्य वहां पर थोड़े दिन के लिए, पंद्रह दिन के लिए है, उसके बाद सूर्य बारहवें स्थान में। तो गवर्नमेंट जॉब से कनेक्टेड अगर कोई कार्य है जो अटक रहा है आपका, तो शुरू के पंद्रह दिन में उसका कार्य बहुत पॉजिटिविटी के साथ होता है और उसकी एक ऊर्जा आपको प्राप्त है। गुरु और सूर्य की युति जो है वो एक तरह से इसमें काफ़ी मदद करती है। और मैं कहूँगी कि यहाँ पर जब लाभ का स्वामी खुद लाभ में बैठा है, जो आपके पराक्रम को भी पॉजिटिविटी दे रहा है, आपके पंचम भाव को भी एक्टिवेट कर रहा है और आपके बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से भी मदद कर रहा है, तो हर तरह से ये आपको लाभ की प्राप्ति करवा आपके लिए बहुत पॉजिटिव समय कहूँगी मैं ये। बारहवें स्थान की बात करते हैं। देखिए अगर कोई भी लीगल मैटर है, बहुत शांति बनाए रखिए, रिएक्टिव नहीं होना, उसमें आपको नुकसान हो सकता है। और जब सूर्य यहाँ पर एंटर होगा तो मैं कहूँगी कि विदेश संबंधित कोई भी कार्य है उसमें उतावलापन मत लेकर आइएगा, थोड़ा प्लान होकर चलिए।
आपके लिए पॉजिटिविटी है मगर उसमें उतावलापन नहीं होना चाहिए। और प्रॉपर्टी मैटर के अंदर कोई लीगल मैटर चलता है उसमें भी शांति बनाए रखिए, उसमें उतावलापन नहीं होना चाहिए। राहु और सूर्य की युति के कारण मन के अंदर काफ़ी द्वंद्व चलता रहेगा, क्योंकि ये चतुर्थ भाव का स्वामी इन्वॉल्व है, इस वजह से कुछ डिसीजंस के अंदर एंग्जाइटी हो सकती है। मगर फिर भी मैं कहूँगी क्लैरिटी है। अकारण के स्ट्रेस को जब खुद आप क्रिएट करते हैं उससे आपको बचना है, वो स्थिति को अवॉइड कीजिएगा, क्योंकि कुछ राहु ट्वेल्थ में आने पे इंसान को काफ़ी विचारशील बनाता है, काफ़ी खर्चों को लेकर काफ़ी स्ट्रेस देता है। तो ज़रा खर्चों पर नियंत्रण रखिए, बाकी कोई डरने वाली बात नहीं है। चीज़ों को नियंत्रित करके चले और विचारों के ऊपर कंट्रोल कीजिए। बाकी पॉजिटिविटी इस महीने में बहुत अच्छी है, इसका आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लेना चाहिए। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अगर मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना ईमेल आईडी दिया हुआ है, astrologymonica@gmail.com, आप उस पर मेल कर सकते हैं। मैं पूरी जानकारी प्रदान करूंगी कि कैसे मुझसे कांटेक्ट किया जाए और कैसे मुझसे कंसल्टेशन लिया जाए। देखिए, इस महीने का बहुत बेहतरीन तरीके से उपयोग कीजिए और अपने जीवन को एक अच्छी दिशा दीजिए। जहाँ पर ध्यान रखना है उन पॉइंट्स को ध्यान रखिए और उस हिसाब से अपने पूरे ही महीने को प्लान कीजिए और हमेशा खुश रहिए। Thank you so much. जय श्री कृष्ण।